प्यारे बच्चो आज की कक्षा में आप सब का स्वागत है इससे पहली कक्षा में हम क्रिया के बारे में जान चुके है आज हम विशेशन के बारे में जानेंगे चलिए अब हम कुछ वाकि पढ़ते है सुरेश चतुर लड़का है वहू गोरा है रमा सुन्दर लड़की है राजू अच्चा लिखता है मेरे पास दो लीटर दूद है चलिए इन सब में हम संया शब्दों को डोंडते है आप सभी को मालूम है कि इन सभी में संया शब्द क्या है जी हाँ सुरेश रमा और राजू संया शब्द है इन में सर्वनाम शब्द क्या है बताईए जी हाँ वह और मेरे ये दो सर्वनाम शब्द है इन वाक्यों में चतूर, सुन्दर, गोरा, अच्चा शब्दों को पढ़ने से क्या पता चलता है ये शब्द किसके बारे में बता रहा है जी हाँ ये शब्द संया या सर्वनाम के बारे में बता रहा है इन शब्दों को हम क्या कहेंगे मैं बताता हूँ इन शब्दों को हम विशेशन कहते है याने जो शब्द संया या सर्वनाम की विशेशता याने गुन बताते है उन शब्दों को विशेशन कहते है राम अच्छा लड़का है इसमें राम का गुन बताने वाले शब्द क्या है आपने बिल्कुल सही कहा अच्छा शब्द राम के गुन के बारे में बताता है तो इसमें अच्छा शब्द विशेशन है हाइदराबाद सुन्दर शहर है इस वाक्ष में हाइदराबाद की विशेशता के बारे में बताने वाले शब्द क्या है बिल्कुल सही कहा सुन्दर शुन्दर शब्द विशेशन है इसमें गाई काली है इसमें विशेशन शब्द काली है मोहन लंबा है इसमें विशेशन है लंबा शब्द महेश मोटा है इसमें विशेशन है लंबा शब्द रमेश होशियार लड़का है इसमें विशेशन शब्द है होशियार सीता समझदार लड़की है इसमें विशेशन है समझदार इस प्रकार किसी भी व्यक्ति वस्तू पदार्थ आधी के गुन रंग रूप आकार आधी गुन बताने वाले शब्द को विशेशन कहते है विशेशन मुक्य रूप से चार प्रकार के होते है पहला गुन वाचक विशेशन दूसरा संक्या वाचक विशेशन तीसरा परिमान वाचक विशेशन चौता सार्वनामिक विशेशन पहला गुन वाचक विशेशन के बारे में हम जानेंगे गुन या दोश रंग समय स्वाद आकार गंद आदि का बोध कराने वाले शब्दों को गुन वाचक विशेशन कहते है उदाहरन अच्चा, बुरा, काला, पीला, मोठा, मीठा, कडवा, कुश्बू, बद्बू, आदि गुन वाचक विशेशन के अंतरगत आते है दूसरा संक्या वाचक विशेशन संक्या वाचक विशेशन में संक्या संबंधी विशेश्ताए जैसे दस कई, दूसरा, तीसरा, सबकुछ आदि का बोध कराने वाले शब्दों को संक्या वाचक विशेशन कहते है तीसरा, परिमान वाचक विशेशन है इसका आर्थ है किसी वस्तु पदार्थ आदि का परिमान के बारे में बताने वाले शब्दों को परिमान वाचक विशेशन कहते है इसके अंतरगत हलका, थोड़ा, बहुत, इतनी सी आदि शब्द आते है चौथा, सार्वनामिक विशेशन है इसका आर्थ है किसी सर्वनाम के बारे में बताने वाले शब्दों को सार्वनामिक विशेशन कहते है इसके अंतरगत यह लड़का, यह बच्चे, आदि शब्द आते है